Hello everyone, welcome back to the channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही टेस्टी dhaba style matar paneer की रेसिपी, जो घर पे बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनता है और सबको बहुत पसंद आता है। आप इसे रोटी के साथ, naan के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपके घर पे मेहमान आने वाले हैं तो आप ये ज़रूर बनाएं और उन्हें खिलाएं, ये उन्हें बहुत पसंद आएगा और सब आपकी ज़रूर तारीफ़ करेंगे। चलिए इस dhaba style matar paneer को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो किसी और का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे साबुत ज़ीरा डाल रही हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे दो medium size रफली चॉप किए हुए प्याज। इसे हम तेल में अच्छे से सौटे कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, सिर्फ हल्का सा पकाएंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी यहाँ पे छः से सात लहसुन की कलियाँ और दो से तीन मैंने हरी मिर्च ली थी, उसे बीच में से मैंने स्लिट कर लिया था। इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए सौटे कर लेंगे तेल में। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं हरी मिर्च। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। दो साबुत इलायची डाल रही हूँ मैं, एक से दो मिनट के लिए इसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी और आधा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट के लिए cook होने देंगे ताकि ये दोनों मसाले हमारे प्याज में अच्छे से मिल जाएं। बाकी की लाल मिर्च हम बाद में डालेंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी काजू दस से बारह और यहाँ पे मैंने लिए हैं चार से पाँच टमाटर, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया था। इसे भी हम अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे cook करेंगे जब तक हमारे टमाटर हल्के से सॉफ्ट ना हो जाएं। अब टमाटर अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी। एक बड़ा कप मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अब हम ढक्कन लगा के cook होने देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। मैक्सिमम आप इसे दस मिनट के लिए cook करें जब तक ये पानी अच्छे से कम ना हो जाए और जो हमारे टमाटर हमने डाले थे वो थोड़े सॉफ्ट ना हो जाएं। अब दस मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि पानी कम हो गया है और हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस मिक्सचर को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा हम इसे ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर में।
अब हम फिर से एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल गर्म होने पे आधा चम्मच मैं साबुत ज़ीरा डाल रही हूँ। हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया था, मैंने उसे अच्छे से ग्राइंड करके इस तरह से gravy बना ली थी। आप इसे छान भी सकते हैं, इससे स्मूथ टेक्सचर आएगा। अब मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, जो जार में मिक्सचर रह गया था उसमें मैंने पानी डाल दिया था। इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ क्योंकि हमारी gravy थोड़ी थिक है। इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। थोड़ा सा मैं नमक डाल दूँगी इसमें, आप टेस्ट कर लें एक बार पहले। एक बड़ा चम्मच मैं डाल रही हूँ garam masala, एक बड़ा चम्मच ही धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे क्योंकि हमने पहले भी ऐड किया था। चुटकी भर मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो शहद भी डाल सकते हैं। एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए cook होने देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ उबले हुए मटर। मटर को मैंने पानी में डाल दिया था, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया था और उसे अच्छे से उबाल लिया था जब तक वो सॉफ्ट ना हो जाए। अब इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसे कवर कर लेंगे। कवर करके हम इसे cook कर लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। फ्लेम को आप लो से मीडियम पे ही रखें। अगर आपने मटर को पहले नहीं बॉईल किया है तो आप थोड़े टाइम के लिए इसे और रख लें। अब तीन से चार मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी gravy काफ़ी थिक हो गई है। इस स्टेज पे मैं इसमें डाल दूंगी करीबन 200 ग्राम paneer. इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स आप इसे हल्के हाथों से मिक्स करें। अगर आप ज़ोर से मिक्स करेंगे तो paneer टूट सकता है। हल्के हाथों से इसे हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं फिर से इसे कवर कर लूँगी और दो से तीन मिनट के लिए इसे और cook कर लूँगी। फ्लेम को आप लो से मीडियम पे ही रखें, फ्लेम को हाई ना करें। अब दो से तीन मिनट के बाद हमारा dhaba style paneer एकदम रेडी है। अब हम इसे गार्निश करेंगे ऊपर से हरे धनिए के साथ। आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। हरा धनिया मैंने इसमें ऐड कर दिया है। एक बार हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं ऊपर से ऐड कर रही हूँ kasuri methi. Kasuri methi को आप इस तरह से हाथ में लें और उसे इस तरह से हाथों में रब करके आप इसमें ऐड कर दें। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। हमारा dhaba style matar paneer एकदम रेडी है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे और एंजॉय करेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आपके घर में सब इसे एंजॉय करेंगे और आपकी काफ़ी तारीफ़ करेंगे। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे और एंजॉय कर सकते हैं आप naan के साथ, परांठे के साथ या फिर रोटी के साथ भी। आप इसे ज़रूर बनाएं, सबको खिलाएं। ऊपर से हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। Thanks for watching.